हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं Balapir Electronics यूट्यूब चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों ये देखिए हमारे पास सैमसंग कंपनी का टीवी है। ये देख लीजिए सैमसंग कंपनी का टीवी है और यह टीवी पूरी तरह ठीक है, टीवी चल भी रहा है। और पीछे से इसका किट दिखाते हैं, ये देख लीजिए दोस्तों। और इसमें हम आपको यह पूरी तरह चालू है, यह टीवी ओके है। और इसका जो है दोस्तों हम कोई फॉल्ट नहीं बताएंगे, एक चीज़ आपको दिखाएंगे। यह सैमसंग कंपनी का टीवी है, सैमसंग प्लानो है। तो इसमें आपको जो एस टी आर लगे हुए होते हैं पावर सप्लाई में सी क्यू सात सौ पैंसठ, उसका आपको टोटल वोल्टेज चेक करके दिखाएंगे, ठीक है, कि किस पिन का कितना वोल्टेज रहता है। केवल एस टी आर का आपको वोल्टेज दिखाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे मैं सादर प्रार्थना करता हूं कि अगर तक हमारे वीडियो को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया वीडियो के नीचे लाल रंग से सब्सक्राइब लिखे को टच कर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही घंटी बटन को टच कर नोटिफिकेशन को ऑल कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। यह देखिए हमने यह भी कोड भी लगाया है और पिक्चर भी आपने आपको चला के अच्छी तरह दिखा दिए हैं कि यह टीवी दोस्तों बिल्कुल सही है। तो चलिए अब हम पावर सप्लाई का इसका वोल्टेज चेक करेंगे। तो दोस्तों हम टीवी को सबसे पहले बंद करते हैं और बंद करने के बाद इसका डीटीएच कोड जो है जो है ये सारा निकाल देते हैं और उसके बाद किट को उलट देंगे, तब तो वोल्टेज आपको दिखाएंगे। और ये देखिए पावर सप्लाई मेरा यहाँ पर लगा हुआ है, ये पावर सप्लाई है और इसमें सी क्यू सात सौ पैंसठ है, आपको एस टी आर लगा हुआ है। ये देखिए यहाँ पर ये पावर सप्लाई है सी क्यू सात सौ पैंसठ। इसी का आपको वोल्टेज हम टोटल चेक करके दिखाएंगे, क्योंकि बहुत लोग का मांग है कि हमें वोल्टेज अच्छी तरह चेक करके बताइए। तो चलिए आज, आज आपको वह भी दिखा देते हैं। यह देखिए एस टी आर मेरा यहाँ पर लगा हुआ है, आप एस टी आर को ध्यानपूर्वक देख लीजिए। ये देखिए एस टी आर है। तो चलिए अब दिखाते हैं आपको और पिन का वोल्टेज आपको चेक करके बता देंगे। चलिए सबसे पहले हम एस टी आर का पिन गिन लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों ये एस टी आर का एक नंबर पिन है, ये दो नंबर पिन है, यह तीन नंबर पिन है, यह चार नंबर पिन है और यह पाँच नंबर पिन है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं एक नंबर पर सप्लाई पिन होता है, ठीक है, एक नंबर पे सप्लाई पिन होता है। तो जितना बड़ा तीन सौ के करीब में वोल्टेज बनता है तो यह तीन सौ वोल्टेज आपको दिखाएगा। तो चलिए ये देखिए हम मीटर को अढ़ाई सौ का रेंज में सेट कर दिए हैं। मीटर को हम डीसी अढ़ाई सौ का रेंज में सेट कर दिए हैं, यह यहाँ पर देख लीजिए, ठीक है। अब हम चलिए इसका टोटल वोल्टेज चेक करके दिखा देते हैं।
तो अब हम टीवी में सप्लाई देते हैं। दोस्तों हमारा टीवी में सप्लाई आ गया। चलिए सबसे पहले कंडेंसर पर वोल्टेज देख लीजिए। यहाँ डबल कंडेंसर इसमें लगा हुआ रहता है। तो ये देखिए इसका ग्राउंड है। तो चलिए दोस्तों हम इसको ग्राउंड करते हैं सबसे पहले। ये देखिए ये ग्राउंड है, तो हम यहाँ पर काला प्रोड लगाएंगे और पॉजिटिव पे लाल प्रोड लगाएंगे। ये देखिए मेरा यहाँ पर वोल्टेज बता रहा है, ठीक है। और यह देखिए एस टी आर का यह सप्लाई पिन होता है, तो यहाँ पर मेरा सप्लाई आ रहा है। और दो नंबर जो पिन होता है एस टी आर का वह न्यूट्रल होता है और एक नंबर पिन फेज होता है, गर्म होता है और दो नंबर ठंडा होता है, ठीक है। और तीन नंबर पर जो है दोस्तों ये देखिए तीन नंबर पे चौबीस वोल्ट के करीब में इसमें सप्लाई है। ये देखिए हमारा बीस से ऊपर वोल्टेज यहाँ दिखा रहा है, तो चौबीस वोल्ट। अब हम देखते हैं तीन नंबर और चार नंबर पर जो दोस्तों ये देखिए हल्का सप्लाई है मात्र। अब देखते हैं इसमें कितना सप्लाई है। चार नंबर पर दस के रेंज में सेट किए तो दो वोल्ट। यहाँ पर दोस्तों ये देखिए दस के रेंज में हम पढ़ेंगे तो दो वोल्ट की सप्लाई यहाँ पर दिखा रहा है। और उसके बाद पाँच नंबर पे, तो पाँच नंबर पे तकरीबन आधा वोल्ट की सप्लाई है। यही एस टी आर का सप्लाई है दोस्तों। आपने तो हमने तो एक कांटा वाला मीटर से चेक किया। अब चलिए आपको डिजिटल मीटर से चेक करके दिखाते हैं। ये देखिए हमारे पास डिजिटल मीटर है। अब इससे देख लीजिए दोस्तों, इसको हम सबसे पहले यहाँ पर सेट करेंगे और आपको सप्लाई वोल्टेज चेक करके दिखा देते हैं। तो ठीक हम सेम प्रोड वैसे ही लगाएंगे। न्यूट्रल पर जो है दोस्तों यह है न्यूट्रल, तो हम यहाँ पर इसको काला प्रोड लगाएंगे और यह देखिए फेज, ठीक है। अब यहाँ पर भी सप्लाई होगा। ये इस पर सप्लाई जो दोस्तों हाई है इसलिए नहीं बता पा रहा है, क्योंकि चालू अवस्था में जब एस टी आर ठीक रहेगा तो डिजिटल मीटर से एक नंबर एस टी आर के पिन पर सप्लाई जो है दोस्तों नहीं लिखता है। अब चलिए आगे देखते हैं। तो दो नंबर तो हमारा ग्राउंड है, इस पर तो कोई सप्लाई नहीं बताएगा, आ, अर्थ रहता है। और तीन नंबर पर सप्लाई देखते हैं, तो इसको हम दो सौ के रेंज में सेट करते हैं। तो तीन नंबर पिन है जो दोस्तों, ये देखिए तीन नंबर पे चौबीस वोल्ट की सप्लाई है। इस एस टी आर के तीन नंबर पिन पे चौबीस वोल्ट की सप्लाई है। अब चार नंबर पे चलते हैं। तो चार नंबर पिन को चेक करने के लिए हमको बीस के रेंज में सेट करते हैं। और ये देखिए हमारा चार नंबर पिन है, तो इस पर देखिए दोस्तों दो वोल्ट की सप्लाई है और यह पाँच नंबर है, तो पाँच नंबर पर देखिए आधा वोल्ट की सप्लाई आ रहा है। यही दोस्तों एक्चुअल इसका सप्लाई पिन है। और यह सप्लाई पिन जो है दोस्तों ये देखिए यहाँ पर पॉजिटिव वोल्टेज है, ये पॉजिटिव, और यहाँ से देखिए एक रेजिस्टेंस लगा के यहाँ आया है, यहाँ पर सप्लाई आया है रेजिस्टेंस द्वारा। और यह सप्लाई जो है दोस्तों फिर रेजिस्टेंस से यहाँ गया है और जेनर डायोड से होकर यह सप्लाई यहाँ आया है और यह चौबीस वोल्ट की सप्लाई बना है, ठीक है।
और यह जो है इस पर जो दो वोल्ट की सप्लाई, यह देखते हैं कहाँ से आता है, तो यह दोस्तों ऑटो कपलर से होकर सप्लाई आता है। बेस भाई, यह देखिए यहाँ से यहाँ एक रेजिस्टेंस लगाया है और रेजिस्टेंस से यह देखिए डायरेक्ट यहाँ से यह जैक द्वारा ये ऑटो कपलर यहाँ लगा हुआ है, यहाँ पर सप्लाई पिन है ऑटो कपलर का, इस पर से सप्लाई जो है दोस्तों एस टी आर को जाता है, तब यह सप्लाई, सप्लाई जो है रेगुलेट कर कर और इसको कंट्रोल करता है। और दोस्तों पाँच नंबर की जो सप्लाई पिन है ये देखिए एस टी आर के पाँच नंबर पर, तो ये देखिए एस एम पी ट्रांसफार्मर से यहाँ से एक जेनर डायोड द्वारा सप्लाई निकला है आठ वोल्ट, और यहाँ से फिर यह कट हो गया है और रेजिस्टेंस द्वारा काट कर इसको हाफ वोल्ट की सप्लाई किया गया है। यह देखिए इसको हाफ वोल्ट की सप्लाई है, आपको दिखाए भी हैं। ये देखिए यही दोस्तों इसका पावर एस एम पी एस का एस टी आर का पावर सप्लाई है। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही घंटी बटन को टच कर नोटिफिकेशन को ऑल कर लीजिए। तो धन्यवाद दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए।